हेलो स्टूडेंट, तो कैसे हैं आप? तो आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और घर पर पढ़ाई कर रहे होंगे। तो दोस्तों, मैं aman सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के exam updating channel exam talk with aman में। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Bihar Polytechnic marking scheme and exam pattern के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि polytechnic exam syllabus and routine से रिलेटेड काफ़ी वीडियो आप तभी तक आप सभी तक पहुंच जाए जब मैं डालूं। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। उम्मीद करते हैं कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक बटन दबा दिया होगा। तो चलते हैं पॉलिटेक्निक के वेबसाइट पर, जहां पर सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है। आप वहां पर जाके भी देख सकते हैं, पर मैं इस वीडियो में आप सभी को क्लियरली पूरी बात को समझाऊंगा। काफ़ी वहां पे बात ऐसी है जो आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आ पाएगा, तो मैं उसे पूरा क्लियर करूंगा। तो चलिए चलते हैं वेबसाइट पर। जैसा कि आप सभी देख सकते हैं दोस्तों कि हम आ चुके हैं वेबसाइट पर। यहाँ लिखा हुआ है Bihar Polytechnic 2020 exam pattern and marking scheme. तो दोस्तों, आज हम इसी पर बात करेंगे। तो आप सभी का बिना समय व्यक्त किए चलिए बात आप सभी को बताते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं हम कोर्स। तो Bihar Polytechnic will be conducted for admission to diploma level course. It will conducted for PE, PPE, PMD, PM course. Bihar Polytechnic जो ये एग्ज़ाम कंडक्ट करेगा ये diploma level course के लिए करेगा और इसमें कंडक्ट किए जाते हैं PE, PPE, PMD, PM। ये तो आप सभी को पता होगा, ये सब कोर्स है, तो ये सब के बारे में तो आपको मेरे हिसाब से पता ही होगा। Mode of exam, तो mode of exam will be conducted offline mode. दोस्तों, आप सभी को पता होगा कि पॉलिटेक्निक का जो होता है एग्ज़ाम वो ऑफलाइन होता है, मीन्स आपका सेंटर होगा, आपको अपने सेंटर पे जाके एग्ज़ाम देना होगा और वो पेपर पेन से, ना कि ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा इसका। ठीक है दोस्तों, चलिए जान लेते हैं समय। तो आपको दोस्तों कुल दो घंटे पंद्रह मिनट दिए जाएंगे, आपको ड्यूरेशन दिया जाएगा दो घंटा पंद्रह मिनट का एक टोटल एग्ज़ाम के लिए, और पंद्रह मिनट आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा Question Paper को पढ़ने के लिए और अपने आंसर शीट को फिलअप करने के लिए, मतलब नाम वगैरह भरने के लिए। तो चलिए जानते हैं language. The question paper will be asked in English and Hindi language. तो काफ़ी Hindi मीडियम स्टूडेंट ने मुझसे ये सवाल किया था कि सर हम Hindi मीडियम के स्टूडेंट हैं तो वहाँ English में अगर क्वेश्चन देगा तो हम आंसर कैसे करेंगे। तो आपको जैसे कि ये बात समझ में आ ही गया होगा कि इसमें बोला जा रहा है कि Question Paper जो होगा वो English Hindi दोनों लैंग्वेज में रहेगा, तो आपको टेंशन वाली बात नहीं है अगर आप Hindi मीडियम से भी है तो। ठीक है दोस्तों, जैसा कि बिहार बोर्ड अगर आपने अगर टेंथ का बोर्ड दिया होगा तो टेंथ का बोर्ड में आपने देखा होगा कि Hindi English दोनों में क्वेश्चन रहते हैं। आजकल जितना भी दोस्तों एंट्रेंस होता है उसमें English Hindi दोनों में क्वेश्चन दिए जाते हैं, तो इसमें आप कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आपका Question Paper English Hindi दोनों में रहेगा। Answer marking, candidate should use the black and blue pen to mark the answer. ये दोस्तों बात तो आप सभी को पता ही होगा कि कोई भी एंट्रेंस में ब्लैक एंड ब्लू पेन से ही लिखने का अलाउ दिया जाता है। बाकी अगर आपने कोई तीसरा पेन यूज करेंगे तो आपका नंबर डिटेक्ट कर सकता है या तो आपका आ, आ, आंसर सेट रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो कोशिश करें कि ब्लैक और ब्लू पेन से ही लिखें। नंबर ऑफ क्वेश्चन, आपसे कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो total number of question will be 90। दोस्तों आपसे कुल 90 क्वेश्चन पूछे जाएंगे और जैसा कि मैंने बताया था समय आपको दिया जाएगा 2 घंटा 15 मिनट। तो अपने आप को ऐसे तैयार कर ले कि एक भी क्वेश्चन नहीं छूटे, क्योंकि क्वेश्चन का नंबर ज़्यादा है और टाइम थोड़ा कम है। तो चलिए बढ़ते हैं आगे की बात पे। Question Paper टाइप, तो Question Paper कैस किस टाइप का होगा? The question paper of Bihar Polytechnic exam will consist of objective type question. तो दोस्तों आ, कोई भी लॉन्ग या शॉर्ट क्वेश्चंस इसमें नहीं रहेंगे, इसमें ऑब्जेक्टिव साइड टाइप्स क्वेश्चन रहेंगे। ऑप्शंस आपको दिया रहेगा, उस हिसाब से आपको ये एंट्रेंस देना होगा। सब्जेक्ट, सब्जेक्ट तो आप सभी को पता होगा दोस्तों कि किसी कोर्स के द्वारा ही आप पॉलिटेक्निक दे सकते हैं, तो वो कोर्स है PE PP course. The question will be asked from physics, chemistry and math. तो ये बात आपको पता होगा कि Physics, Chemistry, मैथ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं PE और PPE का। और फॉर PM, PM के लिए दोस्तों पूछे जाएंगे क्वेश्चन आपसे Physics, Chemistry और बायो से। ठीक है। Marking Scheme, आपका पर क्वेश्चन पे कितना आंसर, मतलब कि पर क्वेश्चन कितना नंबर आपको मिलेगा। तो Marking Scheme दोस्तों ऐसा है इसका कि आपको 5 मार्क्स दिए जाएंगे हर सही क्वेश्चन पर। तो दोस्तों क्या इसमें कोई Negative Marking होगा? तो नहीं दोस्तों, खुशी की बात यही है सबसे बड़ी कि इसमें कोई Negative Marking नहीं है। तो आप कोशिश करें कि जो क्वेश्चंस आपको नहीं भी आते हैं उसे भी अटेम्प्ट करें, क्या पता आपका वो सही हो जाए। तो क्वेश्चन एक भी नहीं छोड़िएगा दोस्तों। All the best for your exam. Bihar Polytechnic से रिलेटेड और काफ़ी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। धन्यवाद दोस्तों, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।